जर्ज़ज एक तरफ जहां हिजबुल्ला और अज़रैल के बीच युद्ध का खतरा मनद्रा रहा है ताबर तोड़ हमले कर रहा है लगतर समय कि उजबुल्ला की रणनीती है कि इसराइली सेना पर मानस एक दबाउ बनाया जाए जिससे दोनों के बीच में चल रहा ये संगर्ष पूर्ण युद्ध में तब्तील ना हो सके और यही वज़ा है कि इसराइल और लेबनान बॉर्डर हर एक मिनट और हर एक सेकेंड जल रहा है जिसमें हिज़बुला के ड्रोन, रॉकेट और मिसाइलें इस पूरे इलाके को जला रहे हैं और अब इसी कड़ी में हिज़बुला ने एक बार फिर से उत्री इसराइल को दहला कर रख दिया है दरासल हिजबुला ने उत्री इसराइल पर सिलसिलेवार तरीके से कई हमले किये सबसे पहले उसने इसराइल के येरोन सेटलमेंट पर सीधा हमला किया है उसके बाद उसने बिरैनिट बैरेक्स में आईडियफ की 91 डिविजन के हेड़क्वाटर पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसने इस हमले में हैवी बुरकन रॉकेट्स का इस्तमाल किया है हिजबुला के मताबिक उसके ये रॉकेट्स सीधे आईडियफ के हेड़क्वाटर पर जा लगे है जिस से आईडियफ को भारी नुकसान हुआ है और इस हमले के बाद शाम करीब 4.40 मिनट पर बेत हिलल बैरिक्स में साहेल बटालियन के हेड़कौटर्स पर ताबड़तोड हमले किये गए इस हमले में हिजबुला ने आईडियफ पर फलक रॉकेट्स की जड़ी लगा दी जिससे साहेल बटालियन का हेड़कौटर पूरी तरहा से शती ग्रस्थ हो गया और इस हमले के तुरंद बाद मेतूला सेटलमेंट में भी एक बिल्डिंग पर सीधा हमला हुआ जिसमें आईडियफ ने पोजिशन ले रखी थी हिजबुला का कहना है कि उसने इसराइल के कबजे वाले सीरियन गोलन हाइट्स में भी आईडियफ की 188 वी आर्म ब्रिगेड के हेड़कौटर रिवाया बेस पर एक आत्म घाती ड्रोन का जथा फायर किया है और इस हमले में कमांड बिल्डिंग को निशाना बनाया गया जहां पर इसराइली सैने के कट्टा हो रहे थे हिजबुला का कहना है कि ये हमला भी सीधे आईडियफ पर हुआ है जिसमें उसे भारी नुकसान हुआ है और इसके अलावा बे थिल्लेल बैरिक्स में एक मिलिटरी वर्कशॉप पर भी हिजबुला ने सीधा हमला किया है हिजबुला का कहना है कि उसने कबजे वाले लिबनानी शीबा फॉंस में रुइसा तलकान साइट और अलसमेका साइट पर दनादन बंबारी की है हिजबुला ने यहाँ पर रॉकेट और कई गोले दागे है और इसी कड़ी में हिजबुला के मिलिटरी मीडिया ने एक वीडियो भी रिलीस किया है जिसमें हिजबुला के लड़ाके IDF के एक मेरकावा टैंक और नेमारा आमर्ड रिकावरी वेकल को निशाना बना रहे है हिजबुला का कहना है कि उसने इस वाहन पर गाइडेड मिसाइल से हमला किया है वहीं हिजबुला के इन हमलों को लेकर अब इसराइली सेना ने भी अपना बयान जारी किया है IDF का कहना है कि 30 जून 2024 को हुए उत्तरी इसराइल पर एक हमले में 18 जवान जखमी हुए है इन में से एक जवान गंभी रूप से घायल हुआ है IDF के मुताबिक हिजबुला ने गैलीली पैनहंडेल और उत्तरी गोलन हाइट्स पर कई आत्मगाती ड्रोन से हमला किया और वहीं मेरॉन गोलन इलाके में एक विसफोटक से लदा ड्रोन आगिरा जिसमें 18 जवान जखमी हो गए आपको बताते कि बीते दिनों में हिजबुला ने विसफोटक से लदे ड्रोन हमले बढ़ा दिये हैं और इससे पहले हिजबुला ज्यादातर एंटी टैंक गाइडेंड मिसाइल और रॉकेट्स के जत्तों से हमला कर रहा था और दिसमें जबस्दी से लदेखंगा मिसा जाएडेंड मिसाइबुला जाएग मिसाएबुला जवार जोनी बड़ाग जज़ा हिए पले जज़पन से लदेंटा जबुला इसससे पहाँ चलांजबुला जबस्टती जबस्टती उयाग कर दो आएगश।